दोस्तों नमस्कार, learning by AP sir YouTube channel में आपका स्वागत है। इस video में हम 676 नंबर से लेकर के 700 नंबर तक के क्वेश्चन का डिस्कशन देखेंगे। तो पहला क्वेश्चन है कि बंगाल का कौन सा शासक हर्ष के समकालीन था? तो हर्ष वर्धन का जो काल है वो ध्यान रखिएगा, हर्षवर्धन का काल 606 से लेकर के छः सौ सैंतालीस ईस्वी का है। जबकि जो बंगाल का शासक था कौन? शशांक। शशांक का काल जो है वो भी वो भी ध्यान दीजिएगा 590 से लेकर के 638 के बीच मिलता है। 590 से लेकर के 638 के बीच मिलता है। तो पहले क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा कि बंगाल का कौन सा शासक हर्ष के समकालीन था, तो इसका आंसर हो जाएगा शशांक। शशांक। किसी अन्य video में हम हर्ष और शशांक के बारे में जो बंगाल का पाल वंश और बंगाल का आगे यानी सेन वंश का कैसे कैसे उभार हुआ, कौन कौन से शासक हुए, उसको किसी video में डिटेल में समझेंगे। तो ये पहले क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा शशांक। अगला क्वेश्चन है, वर्धन वंश की राजधानी थानेश्वर किस प्रदेश में स्थित है? तो थानेश्वर आप वर्तमान समय में जाएंगे तो कहाँ है? हरियाणा में स्थित है। तो इस क्वेश्चन का हो जाएगा आंसर हरियाणा। अगला 641 ईस्वी में चीन के राजा ताई ताई तसुंग के पास एक राजदूत भेजा था, तो किसने भेजा था? तो अभी हमने कहा जो ये आपका राजवर्धन, आदित्यवर्धन, प्रभाकर वर्धन, ये सभी कौन? वर्धन वंश के शासक का नाम दिया हुआ है। और इसमें जो डेट दी हुई पीछे वाले क्वेश्चन से कोरिलेट करिए, 606 से हमने कहा छः सौ सैंतालीस ईस्वी का काल किसका रहता है? हर्षवर्धन का रहता है। और इसी के बीच का ये 641 दिया तो नहीं भी आता हो तभी आंसर आप क्या लगा दोगे, हर्षवर्धन के द्वारा भेजा गया था। अगला क्वेश्चन है, फिनॉल एक प्रकार का क्या है? एलिफैटिक, एरोमेटिक, एलिसाइक्लिक और आपका इनमें से कोई नहीं है ऑप्शन है। तो ध्यान दीजिएगा, प्रमुख रूप से दो प्रकार की यौगिक होते हैं, एक को एलिफैटिक कहा जाता है और एक को एरोमेटिक कहा जाता एरोमेटिक कहा जाता। जब परमाणुओं की किसी श्रृंखला का एक अस्थायी चक्र, ध्यान से समझिएगा, परमाणुओं परमाणुओं की किसी श्रृंखला का किसी श्रृंखला का एक अस्थाई चक्र पाया जाता है, एक अस्थाई चक्र पाया जाता है तो उसी यौगिक को क्या कहा जाता, उसी यौगिक को एरोमेटिक कहा जाता है। तो एरोमेटिक में हमेशा एक अस्थाई चक्र पाया जाएगा और किसका पाया जाएगा, परमाणुओं की किसी श्रृंखला का। जैसे आप बेंजीन की बात करते हैं तो बेंजीन में भी आपका क्या एक अस्थाई चक्र पाया जाता है। जो एलोफैटिक होते हैं, एलिफैटिक, उनमें ये अस्थाई चक्र नहीं पाया जाता, चाहे वो आपका मेथेन हो, एथेन हो, ब्यूटेन हो, प्रोपेन हो, इनमें आपका एक अस्थाई चक्र नहीं पाया जाता है। तो फिनाल भी एक प्रकार का कैसा यौगिक है, तो ये एरोमेटिक, एरोमेटिक यौगिक है। अगला, एल्कोहल में पाया जाने वाला जो मूलक या अवक्रियाशील, इसी को रिएक्टिव रेडिकल्स के नाम से जाना जाता, तो आपका कौन है, अवक्रियाशील मूलक क्या है। जैसे आप अब इसका जब भी एग्जाम में आ जाए तो एल्कोहल का मतलब कुछ एक एल्कोहल के नाम आप याद कर लीजिए, जैसे मेथल, आपका methyl alcohol, ethyl alcohol, methyl alcohol और आपका एथिल एल्कोहल, एथिल एल्कोहल। तो मेथिल एल्कोहल का आप देखोगे C S three O H, methyl alcohol का देखोगे तो C two H five, C two H five O H होता है। तो इसमें जो ओ एच लग रहा यही क्या कहलाता है, इसी को अवक्रियाशील मूलक के नाम से जाना जाता। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, ओ एच जिसमें लगे उसी को क्या कहा जाता है, एल्कोहल कहा जाता है और वो अवक्रियाशील मूलक होता है। पेट्रोल में प्रयोग होने वाला सबसे अच्छा अपस्फोटन रोधी यौगिक कौन सा है, तो अपस्फोटन जो पेट्रोल में प्रयोग किया जाता उसी को क्या कहा जाता है, उसी को टेट्रा एथाइल लेड के नाम से जाना जाता, टेट्रा एथाइल लेड के नाम से जाना जाता है। तो इसका आंसर हो जाएगा डी। अगला, महात्मा बुद्ध ने किस नदी के पास महापरिनिर्वाण, क्वेश्चन ध्यान से रीड करिए, हम जल्दबाजी में क्या लगा देंगे, क्वेश्चन ही देखते ही निरंजना, ऋजुपालिका और पुनपुन हिरण्यवती दिया, तो हम जो ज्ञान प्राप्त किया यानी फाल्गु नदी के किनारे, उसी को ऋजुपालिका कहा जाता था, उसी को हम लगा देंगे। लेकिन ज्ञान प्राप्ति का यहाँ नहीं पूछ रहा, यहाँ क्वेश्चन पूछ रहा है महापरिनिर्वाण कहाँ प्राप्त किया गौतम बुद्ध ने, यानी तो इसका आंसर हो जाएगा, इसका आंसर ऋजुपालिका नहीं होगा, बल्कि सही जवाब क्या होगा, हिरण्यवती। हिरण्यवती नदी के किनारे महापरिनिर्वाण गौतम बुद्ध को प्राप्त हुआ था, प्राप्त हुआ था। अगला, प्रतीत समुत्पाद कितने चरणों से होके या कितने चरणों में होता है, तो प्रतीत समुत्पाद गौतम जो बौद्ध धर्म है ध्यान समझिएगा, बौद्ध धर्म में बारह चरणों से होकर के प्रतीत समुत्पाद यानी पूरा होता है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा बारह। प्रतीत समुत्पाद क्या है? तो इसमें जो बौद्ध धर्म है ये आत्मा को नहीं मानता, तो जो पुनर्जन्म होता है उसी अवधारणा को प्रतीत समुत्पाद के माध्यम से समझाया जाता है। और इसका सीधा मतलब आप समझ सकते हो, कोई एक दीपक बुझ रहा है और बुझने बुझने के पहले वह दूसरे दीपक को जला देता है, तो ये जो अवधारणा है इसी को प्रतीत समुत्पाद के नाम से जाना जाता है। तो इसका आंसर बारह हो जाएगा। अगला, निम्नलिखित में से कौन सही से मेल खाता है? तो भारत में ब्रिटिश शासन को यहाँ से उखाड़ फेंकने के लिए कई कई भारत में सत्याग्रह हुए, उन्हीं में से कुछ यहाँ सत्याग्रहों के नाम दिए गए। अगला पहला दिया गया झंडा सत्याग्रह। झंडा सत्याग्रह 1923 में हुआ और ये नागपुर व जबलपुर यानी महाराष्ट्र व मध्य प्रदेश जैसे क्षेत्रों में होता है। ये सही सुमेलित है। अगला बोरसोद सत्याग्रह, बोरसाद सत्याग्रह ये 1923 में ये होता है और ये महाराष्ट्र में होता, तो ये आपका सॉरी महाराष्ट्र में नहीं, ये कहाँ? गुजरात में। बोरसो बोरसाद सत्याग्रह गुजरात में होता है और ये 1923 में होता, तो ये भी गलत है। अगला गुरुबाग का सत्याग्रह, गुरुबाग का सत्याग्रह ये आपका क्या है? ये उन्नीस सौ, उन्नीस सौ बाईस में होता है और कहाँ होता? गुरुबाग का सत्याग्रह अमृतसर में होता है, तो इसका भी सन गलत दिया, दस साल आगे का दिया हुआ है। अगला वाइकोम सत्याग्रह, ये भी गलत दिया क्योंकि वाइकोम सत्याग्रह 1924-25 में केरल में होता है। तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा कि निम्नलिखित में से कौन सही मेल खाता है? तो इसका झंडा सत्याग्रह 1923 नागपुर, जबलपुर जैसे क्षेत्रों में होता है। अगला साप्ताहिक समाचार पत्र वंदे मातरम के संपादक पूछ रहा है, तो ये 1905 ईस्वी में वंदे मातरम का संपादन किसके द्वारा? तो अरबिंदो को घोष के द्वारा, गरम दल के नेता अरविंदो घोष के द्वारा इसका संपादन किया जाता। लेकिन क्वेश्चन यही पूछता इसकी स्थापना किसने किया था? तो इसकी स्थापना बिपिन चंद्र पाल के द्वारा की गई थी। तो अगर स्थापना संस्थापक पूछता तो ये कौन? बिपिन चंद्र पाल हो जाता, लेकिन यहाँ संपादक पूछ रहा है तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? अरविंदो घोष हो जाएगा, अरविंदो घोष हो जाएगा। बाकी ये अजीत सिंह, लाला हरदयाल, ये आपके गरम दल के दिए हुए हैं। तो गरम दल के नेताओं के नाम पीछे आपको बता चुके हैं, यानी गदर पार्टी से इनका संबंध है लाला हरदयाल का, और गदर पार्टी आपको बताए हैं 1913 में स्थापित की जाती है। और इसके नेता बताए थे कौन? भग बीपी लो रहा। इसकी साथ ट्रिक पिछले video जो नए हैं पिछले video देखिए, बहुत मज़ा आपको आएगा। तो आपको उसमें बताए थे भगवान सिंह, करतार सिंह सराभा और बी से आपका बताए थे बरकतुल्ला, उसके बाद आपका बीपी, पी से आपका परमानंद, उसके बाद लाला हरदयाल, उसके बाद आपका यानी अगला कौन, तो इसका आप लिखोगे तो आपका हो जाएगा भक बीपी लो रहा रामचंद्र, यानी भगवान सिंह, करतार सिंह सराभा, बरकतुल्ला, परमानंद, लाला हरदयाल और रहा से आपका रामचंद्र। ये इतने गदर पार्टी से संबंधित थे, तो ये आपको पता होना चाहिए। श्याम जी कृष्ण वर्मा एक क्रांतिकारी नेता थे। श्याम जी कृष्ण वर्मा के द्वारा ही 1905 ईस्वी में इंडिया हाउस की स्थापना की गई थी और लंदन में, कहाँ, ये लंदन में स्थापित किए थे। और सोशियोलॉजिस्ट नामक पत्रिका का भी इन्होंने प्रकाशन किया था, प्रकाशन किया था। तो यही श्याम जी कृष्ण वर्मा हैं। अगला, गोदावरी की सहायक नदियां निम्नलिखित में से कौन सी नहीं है? तो देखो ये भारत है, तो यहाँ आपका छत्तीसगढ़ के दंडकारण्य, दंडकारण्य पठार से एक नदी निकलती, इसी का नाम है महानदी। महानदी के बाद महाराष्ट्र से दो नदियां निकलती हैं, एक त्र्यंबक, एक महाबलेश्वर, एक त्र्यंबकेश्वर पठार से निकलती है, एक त्र्यंबकेश्वर, एक महाबलेश्वर से निकलती। त्र्यंबकेश्वर और महाबलेश्वर, तो ये अगली वाली जो ये नदी बनाए हैं इसको महानदी, इसको क्या बोलते हैं, गोदावरी बोलते हैं। और गोदावरी के बाद अगली वाली जो नदी है ये कृष्णा नदी है। और कृष्णा नदी के बाद आपका यहाँ कर्नाटक के ब्रह्मगिरी से नदी निकलती, इसी को कावेरी के नाम से जाना जाता है। तो प्रमुख रूप से नदियाँ हो गई महानदी, गोदावरी, कृष्णा, कावेरी। तो ये भी आपका आर्डर लगाने के लिए आपका पूछा जा सकता है। दक्षिण भारत की गंगा गोदावरी को कहा जाता, ध्यान रखिएगा, दक्षिण भारत की गंगा गोदावरी। और गोदावरी की सहायक नदियां पूछ रहा है तो गोदावरी की सहायक नदियां यानी कैसे आपको याद रखना है, तो एमपी विश्व पर, एमपी, एमपी जानते हो मध्य प्रदेश, एमपी विश्व, विश्व पर। तो आपका इसकी अब कौन कौन हो गई, तो ध्यान से समझिएगा। अब यहाँ वी से हो गई बेन गंगा, बेन गंगा, बेन गंगा। पी से हो गई पेन गंगा, पेन गंगा। पी से आपकी क्या हो गई, पेन गंगा। आई से हो गई इंद्रावती, इंद्रावती। आई से क्या हो गई, इंद्रावती हो गई, इंद्रावती हो गई, इंद्रावती। और वी, ये डब्लू यहाँ है तो इसका मतलब क्या हुआ, वर्धा हो गई। और पी से आपकी हो गई प्राणहिता, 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 प्राणहिता। और यस से आपकी क्या हो गई, ये आपकी सबरी। यस से आपकी कौन हो गई? सबरी। सबरी तो आपकी कौन हो गई? पी से पेन गंगा, पेन गंगा, और उसके बाद आपका पेन गंगा, पेन गंगा, और वी से बेन गंगा, आई से आपकी इंद्रावती, और उसके बाद यस से सबरी, वी या डब्लू से वर्धा, और पी से प्राणहिता, प्राणहिता, और यम से आपकी कौन हो जाएगी? मंजीरा, मंजीरा। तो सा, सारी हो गई मंजीरा या मंजरा, मंजरा, पेन गंगा, बेन गंगा, इंद्रावती, इंद्रावती के बाद आपका सबरी, वर्धा, प्राणहिता। ये किसकी सहायक नदी है? ये गोदावरी की सहायक नदी है। तो कौन कौन? पेन गंगा भी आई, बेन गंगा भी आई, इंद्रावती आई भी। इस फार्मूले में आप देखोगे तो आपका M P, M P, M P विश्व पे, एम पी विश्व पे। तो ये हमने कहा मंजरा, पेन गंगा, बेन गंगा, इंद्रावती, सबरी, वर्धा, प्राणहिता। ये किसकी सहायक नदी हैं? ये आपकी गोदावरी की सहायक नदी है। तो इनमें कौन सहायक नदी नहीं है? भीमा। भीमा इसकी सहायक नदी नहीं है। अगर आपका कृष्णा की आपको याद रखना हो तो कृष्णा की है माघ, माघ कभी मुतु, यानी माघ में बहुत कम आपका क्या होता, वर्षा होती है। तो माल प्रभा, घाट प्रभा, माल प्रभा, घाट प्रभा, भीमा, भीमा कृष्णा की है। और उसके बाद मूसी, तुंगभद्रा, तुंगभद्रा और कोयना, ये किसकी सहायक नदी है? ये आपकी है कृष्णा की, ये ध्यान रखिएगा। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? भीमा इसकी नहीं है। अगला centre for marine living resources and ecology कहाँ? ये कोच्चि केरल में स्थित है, ये ध्यान रखिएगा। अगला लोकतंत्र लोगों की सरकार लोगों के द्वारा और लोगों के लिए है, यानी जनता का, जनता के लिए, जनता का, जनता के लिए, जनता द्वारा शासन, जनता का, जनता के लिए, जनता द्वारा शासन, इसी को क्या कहा जाता है? लोकतंत्र। और ये परिभाषा अब्राहम लिंकन के, लिंकन के द्वारा दी गई थी। अगला कैग के शक्ति, शक्ति एवं कर्तव्यों का उल्लेख यहाँ पूछ रहा है, तो कई लोग 148 एक झटके में लगा देंगे, लेकिन इसका सही जवाब क्या होगा? 148 में कैग, जो कैग होगा उसकी नियुक्ति, पदमुक्ति और उसकी सेवा शर्तें, ये सब बात की गई, लेकिन इसकी शक्तियाँ व कर्तव्य आर्टिकल एक सौ उनचास में बताया गया। एक सौ उनचास में बताया गया कि कैग के कर्तव्य व शक्ति कौन होंगे, तो संसद के द्वारा समय-समय पर कानून बना के इसको तय किया जाएगा। संसद ने इसके लिए उन्नीस सौ इकहत्तर में कानून भी बनाया है, उसी कानून का नाम है कैग, उसके बाद कर्तव्य, शक्तियां तथा सेवा शर्तें अधिनियम 1971। ठीक, आगे समझिएगा।
और 150 में कैग का जो लेखा है, चाहे केंद्र सरकार का हो चाहे संघ सरकार, संघ सरकार या राज्य सरकारों के लेखाओं का प्रारूप की बात 150 में की गई। एक सौ इक्यावन में किसकी बात की गई है, तो इसकी जो रिपोर्ट होगी, रिपोर्ट कैग की, उसको संसद के दोनों पटल पर राष्ट्रपति रखवाएगा और इसे कहाँ, राज्यों की रिपोर्ट को राज्य की विधानमंडल में राज्यपाल के द्वारा रखवाया जाता है। तो ये यहाँ जो आर्टिकल आपके दिए गए हैं वो हमने आपको सारे बता दिए। अगला, निम्नलिखित में से कौन लघु उद्योग से संबंधित है? इसी को स्मॉल इंडस्ट्री के नाम से जाना जाता। स्मॉल इंडस्ट्री तो लघु उद्योग के लिए आबिद हुसैन कमेटी का गठन 1985 में किया जाता है। उन्नीस सौ चौरासी पचासी में किया जाता। छियासी भी दे दिया जाए तो छियासी में इसने अपनी रिपोर्ट सौंपी थी, वो भी सही होगा। तो ये आबिद हुसैन एमएसएमई यानी जो स्मॉल उद्योग थे, लघु उद्योग थे, उसके लिए बनाई गई थी। अन्य कमेटियों की बात आई है तो उसकी भी बात कर लेते हैं। तो भारत में जो रंगराजन कमेटी है, इसके लिए भारत में गरीबी का निर्धारण करने के लिए शुरू से कई कमेटियों का गठन किया गया है। कई कमेटियों का गठन किया गया है। उन कमेटियों की हम यहाँ कुछ चर्चा कर लेते हैं जो आपके लिए एग्जाम में, एग्जाम के लिए इम्पोर्टेंट है, इम्पोर्टेंट है। आइए, उन्नीस सौ तिरानवे में कौन सी कमेटी बनती है? उन्नीस सौ तिरानवे में जो कमेटी बनती है इसी को लकड़वाला। गरीबी, भारत में गरीबी का मापन करने के लिए उन्नीस सौ तिरानवे में लकड़वाला कमेटी का गठन किया जाता है। उन्नीस सौ तिरानवे के बाद लकड़वाला पूछे तो आपका, और 2005 में तेंदुलकर कमेटी का, तेंदुलकर, तेंदुलकर कमेटी का गठन 2005 में किया जाता है। तो तेंदुलकर कमेटी पूछे तो 2005 की है। उसके बाद 2012 में कौन सी कमेटी का गठन, तो रंगराजन कमेटी, यहाँ जो सेकंड ऑप्शन दिया रंगराजन कमेटी का गठन किया जाता है। तो इसका संबंध भी किससे है, आपका गरीबी के, गरीबी के निवारण से है, गरीबी के निवारण से है। और एक चीज़ और याद रखिएगा कि रंगराजन कमेटी एक 2011 में पश्चिमी घाट, जो आपका भारत का ये पश्चिमी घाट है ये वाला, तो इसके संरक्षण के लिए एक कमेटी 2011 में रंगराजन कमेटी वहाँ पर भी बनी है। तो ये पश्चिमी घाट के संरक्षण संवर्धन के लिए। और इसी के बाद 2012 में एक और कमेटी बनती है, उसी को कस्तूरी रंजन कमेटी के नाम से जाना जाता है। तो वहाँ भी ध्यान रखिएगा, ध्यान रखिएगा। तो यहाँ गरीबी वाले में मेंस में इस बार क्वेश्चन भी आया था, कौन कौन सी कमेटियाँ बनी हुई, तो हमने कहा उन्नीस सौ तिरानबे में कौन? लकरवाला, लकरवाला कमेटी। 2005 में तेंदुलकर कमेटी, तेंदुलकर कमेटी। उसके बाद हमने कहा 2012 में रंगराजन कमेटी का गठन किया जाता है। तो इन कमेटियों का क्रोनोलॉजी भी आपके एग्जाम में पूछा जा सकता है। अब यहाँ पहला ऑप्शन पे विचार कीजिए, चलैया कमेटी। तो ये चलैया कमेटी भारत में प्रत्यक्ष कर, डायरेक्ट टैक्स व अप्रत्यक्ष कर, इनडायरेक्ट टैक्स में सुधार लाने के लिए कई कमेटियों का गठन किया गया। आप लोगों को पता होगा एलपीजी की नीति भारत सरकार के द्वारा उन्नीस सौ इक्यानवे में लिबरलाइजेशन, प्राइवेटाइजेशन और आपका ग्लोबलाइजेशन की नीति को उन्नीस सौ इक्यानवे में अपनाया जाता और भारत में नई आर्थिक सुधार नीति उन्नीस सौ इक्यानवे की लागू की जाती है। तभी से डायरेक्ट टैक्स व इनडायरेक्ट टैक्स में सुधार के लिए पहल की जाती है। और इसके लिए ध्यान से समझिएगा, आपको एक ट्रिक बता रहे हैं, राजा रेखा के लिए केला लाया, राजा रेखा के लिए केला लाया, केला लाया। तो यहाँ से तीन कमेटियां निकल आएंगी। तो उन्नीस सौ इक्यानवे में कौन सी कमेटी, यानी राजा चलैया कमेटी, राजा चलैया कमेटी का गठन उन्नीस सौ इक्यानवे में किया जाता है। और रेखी, इसको रेखा को रेखी मान लीजिए, उन्नीस सौ बानवे में रेखी कमेटी का गठन किया जाता है। उन्नीस सौ बानवे में रेखी कमेटी का गठन किया जाता। और केला से केलकर कमेटी, विजय केलकर कमेटी का गठन कब, तो विजय केलकर कमेटी का गठन दो हज़ार दो में किया जाता। तो इनका क्रोनोलॉजी भी पूछ, पूछा जा सकता है कि राजा चलैया कमेटी, रेखी कमेटी का संबंध किससे है, तो तीनों कमेटियों का संबंध डायरेक्ट टैक्स व इनडायरेक्ट टैक्स, प्रत्यक्ष कर व अप्रत्यक्ष कर में सुधार के लिए इन तीनों कमेटियों का गठन किया जाता है। तो उन्नीस सौ इक्यानवे की राजा चलैया कमेटी, उन्नीस सौ बानवे की रेखी कमेटी, उसके बाद आपका दो हज़ार दो की विजय केलकर कमेटी, केलकर कमेटी का गठन किया जाता है, किया जाता है। तो यहाँ से आपका ये ध्यान रखिएगा, राजा रेखा के लिए केला लाया, राजा रेखा के लिए केला लाया, ये बिल्कुल क्रोनोलॉजी में है, क्रोनोलॉजी में है। तो इसका यहाँ आपका अब हर कमेटी का संबंध पता चल गया होगा। दिए गए क्वेश्चन में जो पूछ रहा है कि कौन लघु उद्योग से संबंधित है, तो आपकी है आबिद हुसैन, आबिद हुसैन, ये ध्यान रखिएगा। अगला, स्नेल का नियम किससे संबंधित है, तो स्नेल लॉ, स्नेल्स लॉ, तो ध्यान से समझिएगा, इसका संबंध अपवर्तन से होता है, रिफ्रैक्शन, रिफ्रैक्शन या अपवर्तन से होता है। समझिएगा, मान लो यहाँ से कोई रेज आ रही है तो इसके बाद इसका क्या होगा, अपवर्तन होगा। तो अपवर्तन होगा तो यहाँ पर जो एंगल बन रहा है, ये एंगल, इसको बोलते हैं साइन, यानी इसको साइन आई, यानी इसको आई मान लीजिए, और यहाँ जो आपका है इसको आर मान लीजिए। तो इसका sine I upon sine R ये कांस्टेंट होता है, कांस्टेंट होता है, जो कांस्टेंट होता है उसी को sine I upon sine sine R को किससे, एन से दर्शाया जाता। और एन क्या है, एन एक प्रकार का यानी रिफ्रैक्टिव क्या होता है, इंडेक्स होता है, परावर्तन गुणांक, इसी को क्या बोलते हैं, सॉरी अपवर्तन, परावर्तन है अपवर्तन, इसको क्या बोलते हैं, अपवर्तन, अपवर्तनांक के नाम से जाना जाता, अपवर्तनांक या रिफ्रैक्टिव इंडेक्स के नाम से जाना जाता है। Sine I, sine I upon sine R is equal to constant, और कांस्टेंट को ही एन या इसी को रिफ्रैक्टिव, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स या अपवर्तनांक के नाम से जाना जाता है, जाना जाता है। ध्यान रखिएगा, ध्यान रखिएगा। तो यहाँ इसका संबंध इसी को स्नेल, स्नेल के नियम से भी जाना जाता है। तो ये आपका, चूंकि स्नेल एक वैज्ञानिक थे, उन्होंने इस सिद्धांत को प्रस्तुत किया था, तो इसीलिए इसे स्नेल के नियम से कहा जाता है या जाना जाता। तो इसका आंसर अपवर्तन हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, अटल सुरंग कहाँ स्थित है? तो अटल सुरंग ध्यान रखिएगा, इसका संबंध हिमाचल प्रदेश को है, इसी को जवाहर सुरंग के नाम से भी जाना जाता है। जवाहर सुरंग, जवाहर सुरंग पूछे या अटल सुरंग पूछे तो बात एक ही है। इसकी लंबाई नौ दशमलव जीरो टू किलोमीटर है। कहाँ स्थित है? तो आप इसमें हिमालय वाले में जाएंगे, काराकोरम, काराकोरम, लद्दाख, जास्कर और उसके लास्ट वाला पीर पंजाल। तो ये जो आपकी रेंज है ये पीर पंजाल रेंज में स्थित है। लेह को मनाली से जोड़ने के लिए इसको बनाया गया है। और दर्रा पूछे किस दर्रे से होके गुजरती है, तो रोहतांग दर्रा, रोहतांग दर्रा, रोहतांग दर्रा। और रेंज पूछे तो पीर पंजाल रेंज में स्थित है। और किसको? लेह व मनाली, हिमाचल प्रदेश के लेह व मनाली को कनेक्ट करती है। और यह विश्व की सर्वाधिक दस हजार से दस हजार की दस हजार मीटर की ऊंचाई पर स्थित होने वाली विश्व की सर्वाधिक लंबी सुरंग है। तो इसका क्वेश्चन का आंसर मिल गया होगा, अटल सुरंग कहाँ? हिमाचल प्रदेश में स्थित है।
अगला, इसरो ने अपना शुक्रयान, शुक्रयान वन इसका नाम दिया है, तो ये कब मिशन, कब लॉन्च करने की घोषणा की है? तो 2024-25 तक इसको भेजेगा। तो दिए गए ऑप्शन में 2025 है, तो ये आपका तब तक ये भेजेगा। शुक्र की सतह का उस पे विद्यमान गैस व संगठन उसका कैसे है, वातावरण कैसे है, इन सब का अध्ययन करने के लिए कौन शुक्रयान फर्स्ट या फिर इसी को वीनस मिशन के नाम से इसरो लॉन्च करेगा। अगला, वित्त आयोग का गठन प्रत्येक पाँच वर्ष पे भारत के राष्ट्रपति के द्वारा, किसके द्वारा? भारत के राष्ट्रपति के द्वारा आर्टिकल 280 के अंतर्गत किया जाता है। तो ये कितने वर्षों में होता है? पाँच वर्ष। केंद्र व राज्य के बीच टैक्सों का बंटवारा करने के लिए इसका गठन किया जाता है। अगला, निम्नलिखित में से किस शासक ने मगध में कलिंग को हराया था? कलिंग, कलिंग नरेश जो आप सुनते हो खारवेल, ये सब आपका कौन थे? कलिंग राजा थे। तो इसको किसके द्वारा हराया गया था? तो ये हराया गया था महापद्मनंद। नंद जो महापद्मनंद है, ये नंद वंश का संस्थापक था। इसने किसको? कलिंग नरेश को पराजित किया था। अगला, भारत में पहली बार चकबंदी कब शुरू हुई थी? तो भारत में पहली बार चकबंदी 1920 में पंजाब से शुरू हुई थी, पंजाब से। लेकिन यूपी में पूछे तो उन्नीस सौ चौवन में यूपी में चकबंदी शुरू हुई थी। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? 1920। कहाँ से? तो अगर ये स्थान पूछे तो पंजाब से शुरू की गई थी। निम्नलिखित में से कौन सी समिति केंद्र राज्य संबंधों से संबंधित है? तो इस टाइप का क्वेश्चन आपको हम पीछे बता चुके हैं। तो यहाँ गाडगिल कमेटी, अभी हमने कहा गाडगिल कमेटी का संबंध किससे है? तो पश्चिमी घाट के संरक्षण से है, पश्चिमी घाट के संरक्षण से है। तो गाडगिल कमेटी 2011 में गठित की गई थी और इसी के बाद 2012 में कस्तूरी रंजन कमेटी का गठन किया गया था। तो गाडगिल व कस्तूरी रंजन कमेटी पूछे, दोनों का संबंध पश्चिमी घाट के संरक्षण से है। यहाँ आपकी सिंघवी कमेटी, थुंगन कमेटी, इनका संबंध किससे है? तो इनका संबंध पंचायती राज के संबंध में गठन करने से पहले जब उन्नीस सौ बानवे में अधिनियम नहीं बना था, उसके पहले क्या-क्या सिफारिश की गई पंचायती राज से है। लेकिन राजमन्नार कमेटी, ये आपको बताया थे केंद्र राज्य संबंधों को लेकर के उन्नीस सौ उनहत्तर में, पीछे की video में डिटेल बता चुके, यहाँ केवल रेफरेंस आपको करेंगे। तो उन्नीस सौ उनहत्तर में राजमन्नार कमेटी का गठन किया जाता है। उसके बाद उन्नीस सौ तिहत्तर में यानी आ, कौन, तो ये पंजाब साहिब प्रस्ताव आता है। पंजाब साहिब प्रस्ताव उन्नीस सौ उन्यासी में कलकत्ता मेमोरेंडम प्रस्तुत किया जाता। उसके बाद उन्नीस सौ तिरासी में सरकारिया आयोग, और इसको बताए थे 1988 में रिपोर्ट सौंपता है। उसके बाद हमने कहा था 2000 ईस्वी में कौन, N C R W C, N C R W C committee का गठन किया जाता है, जिसकी अध्यक्षता कौन करते हैं, तो ये वेंकट आयोग के नाम से ये जाना जाता है और ये रिपोर्ट 2002 में सौंपता है, ये भी आपको बताए थे। और लास्ट में हमने कहा था कि 2007 में कौन सा पुंछी आयोग का गठन किया जाता है। तो ये क्रोनोलॉजी भी आपके एग्जाम में पूछा जा सकता, किसकी क्या सिफारिश रही वो भी आपका इम्पोर्टेंट है। तो यहाँ जो क्वेश्चन पूछा है केंद्र राज्य से संबंधित कौन सी कमेटी है, तो केंद्र राज्य से संबंधित राजमन्नार कमेटी है। कौन सी? राजमन्नार है, जो उन्नीस सौ उनहत्तर में गठन किया जाता है। अब यहाँ पंचायती राज से आई है, तो पंचायती राज के लिए कई कमेटियों का गठन किया गया है। तो सबसे पहले हम कुछ कमेटी स्वतंत्र, स्वतंत्रता के बाद जो भारत में गठित हुई उसकी बात कर लेते हैं। तो सबसे पहले उन्नीस सौ बावन में सामुदायिक विकास कार्यक्रम शुरू किया जाता। उन्नीस सौ तिरपन में क्या, तो इसका ध्यान दीजिएगा, यानी एक्सटेंशन सर्विस, एक्सटेंशन सर्विस से कार्यक्रम शुरू किया जाता, लेकिन दोनों क्या हो जाते हैं, फ्लॉप हो जाते हैं। नेशनल, नेशनल एक्सटेंशन सर्विस उन्नीस सौ यानी तिरपन में और उन्नीस सौ बावन में सामुदायिक विकास कार्यक्रम, कम्युनिटी डेवलपमेंट कार्यक्रम शुरू किए जाते, लेकिन दोनों फ्लॉप होते। उसका रीजन फिर आपकी जांच कमेटी इसकी उन्नीस सौ सत्तावन में नेशनल, अ, डेवलपमेंट काउंसिल का, का गठन किया जाता है, जो इसकी जांच करने के लिए बनाई जाती है। वो पाती है कि इसमें, आ, स्थानीय स्तर पर लोगों का प्रतिनिधित्व नहीं था, इसलिए ये फेल हुई। और इसी को ध्यान में रखते हुए फिर बलवंत राव मेहता कमेटी का गठन उन्नीस सौ सत्तावन में होता है और ये उन्नीस सौ सत्तावन में होता, उन्नीस सौ उनसठ में रिपोर्ट सौंपती है और ये त्रिस्तरीय पंचायती राज की बात करती है। बलवंत राव मेहता त्रिस्तरीय यानी बात करती है, तीन स्तर पंचायत के होने चाहिए, होने चाहिए। और उसके बाद फिर सबसे पहले 2 अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ को राजस्थान के नागौर जिला से पंचायती राज की शुरुआत की जाती और दूसरा राज्य इसमें आंध्र प्रदेश शामिल हो जाता है। इसके बाद 1977 में अशोक मेहता कमेटी का गठन किया जाता है, जो दो स्तरीय व्यवस्था की बात करता है, दो स्तरीय व्यवस्था की बात करता है। और उसके बाद फिर उन्नीस सौ तिरासी, उन्नीस सौ चौरासी, उन्नीस सौ पचासी, उन्नीस सौ तिरासी, उन्नीस सौ ये चौरासी काट दीजिए, चौरासी में कोई नहीं, यानी उन्नीस सौ तिरासी, पचासी, उन्नीस सौ छियासी और उन्नीस सौ नवासी, उन्नीस सौ नब्बे, ये कमेटियाँ आगे गठित की जाती हैं। तो यहाँ से ध्यान रखिएगा, उन्नीस सौ तिरासी में जो कमेटी गठित की गई उसी को हनुमंत राव कमेटी के नाम से जाना जाता है। किस नाम से? हनुमंत राव कमेटी के नाम से जाना जाता। और उन्नीस सौ पचासी में जो कमेटी गठित की गई ये भी राव है, लेकिन जी वी जी वी के राव, जी वी के राव, जी वी के राव कमेटी के नाम से जाना जाता। और छियासी वाली छः से छियासी और छः से सिंघवी, तो एल एम सिंघवी, लक्ष्मल लक्ष्मी मल सिंघवी कमेटी गठित की जाती छियासी में। उसके बाद उन्नीस सौ नवासी में ध्यान रखिएगा, उन्नीस सौ नवासी में थुंगन कमेटी, पी के थुंगन कमेटी का गठन उन्नीस सौ नवासी में होता। और नब्बे में लास्ट वाली जो बताए हैं, नब्बे में कौन सी? हरलाल सिंह खर्रा, हरलाल सिंह खर्रा कमेटी का गठन किया जाता है। तो ये सारी कमेटी आपकी यहाँ हमने डिस्कस कर दी। अगला, निम्नलिखित में से किस अनुच्छेद में कोरम का, तो कोरम किसी सदन की कार्रवाई को वैध बनाने के लिए न्यूनतम सदस्यों की संख्या को कोरम कहा जाता है और ये टोटल सदस्य संख्या का दस परसेंट होता है। लोकसभा का दस परसेंट या वन बाई टेन, राज्यसभा तो राज्यसभा का टेन परसेंट होता है और इसका उल्लेख संविधान के अनुच्छेद हंड्रेड में किया गया है, हंड्रेड में किया गया है। अगला, विकास का पूरा मॉडल ये दो हज़ार चार ईस्वी में ए पी जे अब्दुल कलाम के द्वारा प्रस्तुत किया गया था। गांवों को स्मार्ट बनाने के लिए इसकी फुल फॉर्म होती है providing urban amenities to rural areas, to rural areas. तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? ए पी जे अब्दुल कलाम का ये कॉन्सेप्ट था पूरा वाला। अगला, निम्नलिखित में से निम्नलिखित में से किसे स्कैंडिनेविया स्कैंडिनेविया कहा जाता है? तो इसकी शॉर्ट ट्रिक आप ध्यान रखिएगा, फाइंड, फाइंड। तो फाइंड के अंतर्गत जो देश आते हैं उसी को स्कैंडिनेवियाई देशों के नाम से जाना जाता। Finland, Iceland, Norway, Denmark. Denmark इन्हीं को जब शामिल करते हैं तो इसी को क्या कहा जाता? इसी को स्कैंडिनेवियाई कहा जाता है। दिए गए ऑप्शन में देश जो है नॉर्वे है, स्वीडन है, डेनमार्क है, फिनलैंड होता वो भी आ जाता, तो इसी को स्कैंडिनेवियाई देशों के नाम से जाना जाता है। तो आज का ये डिस्कशन यहीं समाप्त होता है, फिर मिलेंगे। जय हिंद।